हेलो फ्रेंड्स आइम बैक विद अनदर वीडियो दोस्तो इस सीरीज में हम साइट लियाउट के बारे में सीखेंगे कि क्या क्या नौनेज होना जरूर है और साइट लियाउट से पर कैसे करें सब कुछ सिंपल स्टेप्स में समझेंगे मैं 100% शूर हूँ कि अगर आपने इ अगर आपको जल्दी नहीं है तो आप वेट कर सकते हैं में नेक्स वीडियो के लिए जिसमें मैं उन टर्म्स को एक्स्प्रेंड करूंगा अगर आपको जल्दी है जानने की इन टर्म्स के बारे में वर्ट्स के बारे में तो आप कॉमेंट सेक्षिन में लिख सकते हैं मैं मैं एस सून एस पॉसिबल रिप्लाइ करूँगा नाव कि इस स्टार्टेट लेयाउट कराते वक्त हमें धियान रखना चाहिए कि कुछ टर्म्स की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है अब हम वन बै वन उनको जानेंगे और साथ ही बताता चलूं कि इन टर्म्स के बिना लेयाउट सही सकरा पाना इंपॉसिबल है रिडिंग आफ सर्वे रिपोर्ट को स्टाडी करना इनीशियल स्टेप है वेकर साइट की टीटेल्स लाइक बाउंडरी ज्टोपिग्राफी रिक्वाइड वेरहाउस एसे बारे में सर्वे डीटेल से ही हमें इन्फोर्मेशन मिलती है ताकि बाद में बाउंडरी दिस्प बाउट में सबसे जाधा यूज होने वाले मैथमेटिकल ब्रांचेज हैं जेमेट्री में शेफ साइजेज एन एरिया एस्सेटरा और ट्रग्नेमेट्री में पाइथेगुरस प्रपर्टीज और ट्रैंगल्स एंड हीरोस फॉर्मला की नॉलेज होना बहुत जरूरी है इन सारे टम्स को अन्नून वैल्यूस फाइट करने के लिए यूज किया जाता है लेवलिंग लेवलिंग एक्चुली सर्वेइंग की एक ब्रांच है बिल्डिंग में हम लेवलिंग यूज करते हैं प्रोपोस्ट बिल्डिंग को सिंगल लेवल में लाने के लिए लेवलिंग लेवल डिसाइड होने के बाद उस लेवल से ग्राउंड लेवल प्लेंट लेवल और फ्लोर लेवल भी find out किये जा सकते हैं छोड़ी साइट्स पर पर पाइप लेवलिंग इस्ट्रुमेंट्स यूज़ किया थे हैं पाइप लेवलिंग इस एक less accurate मैथड है प्रपोस स्ट्रक्चर की एक सैक्ट लोकेशन साइट प्लाइन ड्रॉइंग में गिवन होगी साइट प्लाइन ड्रॉइंग में प्रपोस स्ट्रक्चर को लोकेट करने के लिए रिफ्रेंस बाउंडरी या रिफ्रेंस बिलिंग की हल्प लेना होगी refresh boundaries ये refresh building के help के लिए हमें drawing reading आना must है तो दोस्तों ये layout series का पहला वीडियो था I hope you enjoyed आप कुछ information इससे मिली हो knowledge मिली हो तो next week मैं इसका second part upload करूँगा ये quality video होगी जिसमें थोगा समय लग सकता है लेकिन quality videos में तो समय लगता ही है ये आप समझते ही होंगे इन videos में जो next videos में आ रही है इन videos में मैं in terms जो मैंने आज बताए हैं इसके बारे में explain करूँगा कि in terms को कैसे use करते हैं और अपने work को कैसे easy बना सकते हैं in terms को use करके thanks for watching अगले video जरूर देखेगा इस video को share जरूर करिएगा ताकि दूसरे लोग भी इससे benefit ले सकें thank you stay आपे लोगे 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 जरूर कर देखेगा